नमस्कार दोस्तों उससे कुश्चन्स का आंसर नहीं दे पाते हैं इसी तरह आप देख सकते हैं कि मद्विदेश MPPSI की तयारी करते होंगे आप लोग MPPOLIS, MPSI, पटबारी, सिक्चकवर्ती या फिर आप देखते होंगे कि मद्विदेश में जो भी आपके गवर्मेंट एक्जाम होते हैं जिनमें आपका मद्विदेश सामान ग्यान से कुश्चन्स आते ही हैं उनमें आप देखते होंगे कि मद्विदे सामान ग्यान के लिए आप लोग 10 बुक्स पढ़ लेते होंगे, कई तरह की बुक्स आप लोग पढ़ लेते हैं, फिर भी आप लोग देखते हैं कि कुश्चन्स आता है, तो आप लोग उसका अंसर नहीं देने की स्तिती में होते है तो इसमें एक आप लोग ध्यान रखा करिएगा सबसे पहले तो आप लोग याद रखा करिएगा कि आप लोग book से पढ़ने से पहले आप लोग के पास उसका जिस भी एक्जाम की तैयारी करें उसका आपके पास slayvers भी होनी चाहिए और दूसरा आपके उसके पास कम से कम 5-6 साल जैसे MPPSC prelims ले लिजे तो इसके 5-6 साल के पुराने questions paper आपकी जो भी आपके पास होना चाहिए ठीक है? और आप लोगों को यह होना नहीं चाहिए केबल इन questions paper को भी आप लोगों को देख लेना चाहिए जब उसके बाद आप लोग जब भी आप कभी books बढ़ते हैं तो आप लोग जैसे ही आप लोग line में जाएंगे कि मदबिदिस की स्थापना इस दिन हुई थी तो आप लोगों के मन में एक सवाल आ उठने लगेगा कि अच्छा questions बन सकता है हमारी prelims में कि मदबिदिस की स्थापना कभ हुई थी इस तरह का questions बन सकता है या फिर आप लोग देखिए हर कोई कहता है कि आप लोग अधिक से अधिक mock test दिया करेगा या आप देखते हो कि जब आपका एक chapter खतम होता है उसके बाद आप लोग questions से देख लिया करेगा उस chapter के इससे क्या रहता है कि काफी फायला भी मिलता है और मुझे लगता है कि आप देखिए पहला आपका मदबिदेश सामान ग्यान में आपका पहला chapter है सामान परिचय की बारे में मदबिदेश और मुझे लगता है कि इस chapter को आप लोगोंने 10 तरह की बुक्से से पढ़ा होगा लेकिन हम लोग यहां बेस्तार से कुछ नहीं बात करने वाले हम लोग बात करेंगे कि आखिर questions किस तरह के पूँछे जा सकते है जो आपका सामान परिचय है मदबिदेश का इससे questions किसने तरह के पूँछे जा सकते है कौन-कौन से questions आपकी परिच्छा हों में आने की उमीद रखते हैं एक तरह से आने लाएक हैं ठीक है उन्हीं को हम लोग देख सेंगे तो इसमें सबसे पहले तो आप लोगों को याद रखना होगा कि सबसे पहले questions पूँचा जा सकता है आप लोगों से कि मदबिदेश की इस्थापना कह भी थी यही questions आ सकता है तो आप लोगों को मालू होना चाहिए कि मदबिदेश की इस्थापना 1 November 1956 भी थी कब 1 November 1956 एक कुश्चन्स बन सकता है दूसरा कुश्चन्स आप से पूँचेगा कि इसकी राध्धानी क्या है तो आप लोगों कमालू होगा मद्विदिस की राध्धानी भो बाल है ठीक है एक कुश्चन्स पूँचा जा सकता है फिर आप से कुश्चन्स पूँचा जा सकता है कि इसके पितीक राध्जे के जो पितीक है इनसे भी आपका कुश्चन्स आ सकता है तो सबसे पहले आप लोगों को याद रखना चाहिए कि मद्विदिस का जो राध्जे पुस्प है राज्ज पुस्प यह क्या है यह है आपका लीली क्या? लीली टीक है इसके बारे मैं भी याद रखिए इसमें आपका डारेक्ट ठी कुश्चन्स पोछलेगा कि राज्ज पुस्प क्या है मदद्विस का तो लीली टीक है और इसे आप लोग लीलियम candy mum भी बोलते हैं ठीक है ये भी आप लोग याद रखिए दूसरा आप से questions पूछा जा सकता है कि राजनित क्या है राजनित मद्विदेश का राजनित क्या है अगर आपको आता हो तो आप लोग नीशे लिख भी सकते हैं ठीक है इसमें निद्ध क्या है राई और आप लोग काफी बुंदेलखंड से होंगे तो आप लोग देखते होंगे कि जब भी आपके यहाँ एक तरह से खुसी का माहूल होता है तो आप लोग करवाते भी है राई इसमें आप देखते हैं कि जो मुख पात रहता है जिसे आप लोग बेड़नी कहते हैं ठीक है और याद रखे मुझे लगता है कि ऐसा कोई तेवार ही नहीं जाता है बुंदेलखंड में जब आपके यहाँ ना ह होती हो ठीक है अंगला कुश्चन्स आप से पूँचा जा सकता है कि मद्वदेश का राज्य पक्षी क्या है मद्वदेश का राज्य पक्षी क्या है यह भी कुश्चन्स आ सकता है और आना भी चाहिए मुझे लगता है इस तरह के कुश्चन्स और कई फरीक्ठा में आपका साह बुल बुल साह बुल बुल एभी आप लोग याद रखिए क्या है देखिए एक तो मेरी राइटिंग बड़ी वो है उपर से एक वोड भी आप समझे कि जो आपका एप है एभी बड़ा मतलब आप समझे कि लिखने में बड़ी प्रॉबलम होती है ठीक है तो आप लोग मुझे लगता है इतने तो आप लोग समझदार भी है ठीक है तो राजबक्षी आपका क्या है दूद राज और साह बुल बुल और याद रखिए इसके बारे में एक और कुश्चन्स बज़ सकता है आपका कि आपका इसे राजबक्षी कब घोसित किया गया था मत्पधिश का तो आप लोगों को मालू होना चाहिए राजबक्षी घोसित किया गया था 1 नवंबर 1981 को 1 नवंबर 1981 को है जब मत्पधिश 25 भी बरसगांट मना रहा था अपनी तभी आपका राज्य पक्षी हो या राज्य आपका बैक्षो राज्य पसू हो इन तीनों को गोसित किया गया था ठीक है फिर आप से एक कुश्चन्स पूचा जा सकता है कि मत्पधिश का राज्य खेल क्या है राज्य खेल क्या है मत्पधिश का MP का राज्य खेल क्या है तो यह आप लोगों को याद रखने चाहिए मल खंब है क्या है मल मल खंब ठीक है और एक कुश्चन्स इससे संबन दी ता आपका एक और पूचा जा सकता है कि मलखंब को आपका राज्जी खेल कब मद्धपेदेश ने घोसित किया था तो ये था 9 अपरेल 9 अपरेल सन 2013 को सन 2013 को तो याद रखिए ये भी आपसे कुश्चन्स बन सकता है और एक कुश्चन्स आपसे और पूचा जा सकता है कि मद्धपेदेश में मलखंब अकादमी कहा इसते थे तो याद रखिए ये हैं और आप जानते हैं कि महाकालेस और मंदिर भी आपको देखने को मिलेगा और उज्जेन आप देखते हैं कि छिपरा नदी के किनारे बसा हुआ है ठीक है यह भी आप लोगों को याद रखना होगा एक कुश्चन्स आप से पूछा जा सकता है कि मदविदेस का राज नाट क्या है नाट नाट क्या है तो आप लोगों को मालू होना चाहिए यह है आपका माच और मालवा चित में आप देखी काफी यह चर्चित भी रहता है ठीक है माच यह भी आप लोग आराम से सॉल कर लेंगी अगर यह आता है अंगला कुश्चन्स आप से महा सीर पिजाती की महा सीर पिजाती की मचली ठीक है इसके बार में आप लोग याद रखिए और एक से कुश्चन्स इसी से रेलेटे यह आपका कुश्चन्स पूँचा जा सकता है कि यह नर्वदा नदी में आप लोगों को देखने को मिलेगी और सन-2011 में से गोसित किया गया था सन-2011 में तो एक भी आप लोग याद रखिए एक कुश्चन्स आप से पूँचा जा सकता है कि राज पसु क्या है राज पसु की पूँच रहा हो तो इसमें आप लोगों को याद रखना होगा बारे सिंगा है कहां कहना किसली जो राश्टी उद्ध्यान है न आपका इसमें काफी आप लोगों को ये देखने को मिलेगा और याद रखिए जो आपका पसु है इसे भी आपका एक नवंबर 1981 को मद्विदेश का राज पसु गोसित किया गया था 1981 को ठीक है ये भी आप लोग याद रखिए अंगला कुश्टी आप से कैसा पूँचा जा सकता है कि राज बैक्ष के बारे में भी पूँचा जा सकता है बैक्ष और इस बैक्ष से आप लोग काफी परचित भी होंगे बरगत और मुझे लगता है कि हिंदूओं में काफी आप समझते हैं कि इसे पूजा भी जाता है कहते हैं भगवान इस पर एक तरह से वास करते हैं उनका निवास स्थान है समझ रहे हैं और आप देखते होंगे काफी चायादार वेक्ष होता है ठीक है बरगत इसे भी आप लोग याद रखिए और ये काफी उप्रयोगी भी है आप समझ रहें एक कुश्टनस आप से भूश्चा जा सकता है कि राज्य फसल क्या है मद्यपिदेश की राज्य फसल क्या है तो ये आप लोगों को मालूप होना चाहिए फसल है आपकी सुयाविन और आप जानते हैं कि मद्यपिदेश को सुयाविन भी कहते हैं क्योंकि यहाँ सुयाविन अधिक पाया जाता है सुयाविन एवी आप से अगर कुश्टनस पूचता है तो आराम से आप लोग सॉल्व कर लेंगे तो यह तो मुझे लगता हैं कि मौल होना चाहिए आम है तो याद रखे जिए मद्यपिदेश में लगमक सधी जगे आप लोगोंगों को देखने को मिलेगा और आप मैंसे कही लोगों को इसका आचार भी पसंद होगा आम भी पसंद होगा तो इस तरह से आप लोग याद रख सकते हैं एक आपसे question से पूँचा जा सकता है कि मद्धिदेश का गान क्या है तो यह मेरा मद्धिदेश मेरा मद्धिदेश मेरा मद्धिदेश ठीक है आप लोग sort में लिखा करिएगा देखे sort notes का गहने का मतलब क्या होता है कि एक books को आप लोग 10 page में खतम करते हैं यही तो sort notes बनाने की कला होती है ठीक है तो आप लोगों से पूँचा जा सकता है इससे कि जो मद्धिदेश का गान है मेरा मद्धिदेश इसके रचे इत्या कौन थे इसे किसने लिखा था तो याद रखे यह थे आपके स्री महेश स्री महेश स्री वास्तो स्री वास्तो जी ठीक है स्री वास्तो वास्तो जानते हैं वो वास्तो एक movie भी थी कापी खतरना संजदत की तो इसी से आप लोग याद रखे ठीक है और इसे कब गोसित किया गया था मद्विदेश का गान तो आप लोगों कुमाल होना चाहिए कि ये था 26 जुलाई 26 जुलाई सन 2011 ठीक है इससे जितने भी मुझे लगता है questions पूछेगा आराम से आप लोग solve कर ले जाएंगे ठीक है एक questions आप से पूछा जा सकता है मद्विदेश के राच्किय चन्न के बारे में तो आप लोगों को याद होगा कि मद्विदेश का राच्किय चन्न की अगर हम बात करें तो एक 24 इस्तोब 24 इस्तोब की आग्टी के अंदर एक वर्त आपको देखने को मिलेगा जिसमें आप देखेंगे ग्यहूं की बालियां आपको देखने को मिलेगी ग्यहूं और धानकी ठीक है यह आप से questions पूछेगा धानकी और आप देखेंगे इसमें आप लोगों को बीच में आप लोगों को देखने को मिलेगा इसमें एक तो आपका मद्वधेश सासन लिखा हुआ है और उसlaimed के पास आपको नीचे दिखने को मिलेगा सत्यमेव जैति लिखा हुआ है तो इसमें आप लोगों को कैंदरी बेयरत में आपको असोक स्थम की सिंग आकरिती भी देखने को मिलेगी और जो आपका राज ये ब्यक्ष है ये बर्गत ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगा तो जो भी questions इससे लेलेटे पूंचा जाता है आप लोग मुझे लगता है कि आराम से solve कर ले जाएंगे तीन questions आप से वैसे आँगे हम लोग इतियास में जरूर पढ़ेंगे आपका लेकिन अभी आप लोग देखिए जबायटा कल्चर पढ़ेंगे हम लोग संस्किती मदबदेश की तब बिस्ताय से पढ़ेंगे लेकिन फिर आप आपको बता दूँ कि मदबदेश में तेन आपकी उनेशको की विस्त धरोहर इस्थल भी है एक तो आपकी खजराहो इनसे भी आपकी direct questions पूँच लेता है आप जानते हैं कि खजराहो में चंदेल सासकों का राजबी राय उन्हेनों ने यहां काफी मंदरी भी बनवाए थे तो इसे आपका विस्त धरोहर सूची में जोड़ा गया था तो आप लोगों को याद होना चाहिए ऑनिस सो छयासी में खजराहो को दिस विरास्त सहरों की पिस्त धरोहर की सहररे से सूची में कब सामिल किया गया था इस तल की तो ऑनिस सो छयासी ठीक है दूसरा आप देखते हैं कि साची है यह असोक ने आप जानते हैं असोक से जुड़ा हुआ है और इसे कब सामिल किया गया था 1989 1989 में एक और है आपका कौन सा भीम बैट का भीम बैट का इसे कब सामिल किया गया था सन 2003 में इन तीन साइटों को भी आप लोग याद रखी इनसे आपके कुश्टन्स पूछे जाने की संभावना भी है ठीक है अंगला कुश्टन्स आप से क्या पन सकता है एक तो आप से पूछा जा सकता है कि मद्धविदेश के आप समझे ए मद्धविदेश से इसमें आप लोगों को दिखाई भी दे रहा होगा तो यह है आपका मद्विदेश ठीक है इससे कौन कौन से राज्यों की सीमा लगी हुए तो एक तो आपको याद रखना होगा उत्तरपिदेश से सीमा लगती है मद्विदेश की और चतीस गड़ से भी लगती है और आप से भी लोग जानते होंगे कि चतीस गड़ से आपकी चतीस गड़ पहले मद्विदेश का ही हिस्सा हुआ करता था महराष्ट से भी लगती है गुजरास से भी लगती है और राजिस्थान से भी लगती है यानि कि मद्धपदेश की सीमा आपकी 5 राज्यों से लगती है उत्तरपदेश, 36 गड़, महराष्ट, गुजराद, राजिस्तान लेकिन आपसे कुश्चन इस तरह का भी पूचा जा सकता है कि मद्धपदेश के कितने जिलों की सीमा उत्तरपदेश से लगती है तो आप लोगों को मालू होना चाहिए, 14 जिले, एक कौन-कौन से सामिल है इसमें इसमें सबसे उपर जाईए आप लोग मुरेना दिख रहा है आप लोगों को, आप लोग करम से याद रख सकते है और एक तरह से आपका questions पूँच लेगा कि क्या ग्वालियर की सीमा उत्तरपदेश से लगती है या दतिया की सीमा उत्तरपदेश से लगती है इस तरह के questions आप से पूँचा जा सकता है तो आप लोगों को याद भी होना चाहिए, ठीक है? और देखेंगे आप लोग मुरेना की सीमा लग रही है बेंड की भी लग रही है उसके बाद आप देखेंगे दतिया की भी लग रही है उसके बाद आप देखेंगे सीवपरीच की भी लग रही है ग्वालियर की सीमा उत्तरपदेश से नहीं लगती है याद रखिए ठीक है फिर आप आएंगे तो असोखनगर की भी आपको सीमा दिखाई दे रही है कि उत्तरपदेश से लग रही है और आप देखेंगे उसके आंगे बढ़ेंगे आप लोग तो सागर की सीमा भी उत्तरपदेश से लगती है ठीक है यह भी आप लोग याद भी आप देखेंगे उत्तर प्रदेश से लगती है ठीक है उसके बाद आप देखेंगे पन्ना की सीमा भी आप देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश से लगती है सतना की सीमा भी आप देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश से लगती है रीवा की सीमा भी आप उत्तर प्रदेश से मुझेगा कि 36 गड़ से कितने जिलों की सीमा लगती है मदविदिस के तो याद रखी यह आपके कौन-कौन से हैं यहाँ आप लोग देख सकते हैं इनमें कौन-कौन सामिल है आपका एक तो आप देख रहे हैं कि सिंग्रॉली की लग रही है लग रही है नहीं लग रही है यह पहडोल की भी लग रही है अनुपुर की भी लग रही है और आप देखेंगे यहाँ डिनोरी की भी लग रही है और एक बालागाट ठीक है और बालागाट की भी सीमा लग रही है और एक मंडला की भी ठीक है यह आप लोग देख सकते हैं ठीक है एक दो तीन और चार 6-7 जिलों की सीमा आप देखेंगे किसे लग रही आपकी 36 गड़ से ठीक है यह आप देख सकते हैं उसके बाद आप अगर आप से पूचते आई कि महराश्ट से कितने जिलों की सीमा लगती है तो इन्हें भी आप लोग देख लीजिए देखें मद्बदे से आपकी महराश्ट ए है ठीक है बाला घहट की सीमा आपकी महराश्ट से लग रही है देख रहे हैं आप लोग देखेंगे बैतुल की बाद आप देखेंगे खंडवा यह आपका खंडवा है इसकी सीमा भी आप लोग देख रहे हैं कि लग रही है ठीक है उसके बाद आप जाएंगे बुरहानपुर की सीमा भी लग रही है खरगोन की भी लग रही है बड़वानी की भी लग रही है ठीक है और जो अली राजपुर है इसकी सीमा भी आपकी किसे लग रही है महराश्ट से एक, दो एक, दो तीन, चार, पांच छे, साथ आठ, नो, दस यानि कि दस जिलों के मद्देश के दस जिलों की सीमा आपकी महराश्ट से लगती है फिर आता है आपका गुजरात तो सबसे कम सीमा लगती है मद्देश की गुजरात से कौन-कौन से जिलों की एक आपका ज़ावुआ है दूसरा अली राश्पुर इन सभी जिलों को आप लोग याद रखी कम से कम questions जरूर पूछेगा आपसे ठीक है और एक आपसे लाश्ट बच्चता है राजिस्थान एह है आपका राजिस्थान तो याद रखी राजिस्थान से सीमा कौन-कौन से जिले की लगती है मद्धिश के तो सबसे उपर आप देखिए एक तो आप देख रहे हैं जाबुआ की सीमा लग रही है जाबुगा की आप देख रहे हैं गुजरास से भी लग रही है और आपकी राजिस्थान से भी लग रही है अले राज़पुर की आप देखें की गुजरास से भी लग रही है महराष्ट से भी लग रही है यह भी आप लोग याद रखिए उसके बाद आप देखेंगे रतलाम की भी लग रही है उसके बाद आप देखेंगे मंदसोर की भी लग रही है नीमच की भी लग रही है इस तरह से आप आँगे बढ़ेंगे तो आगरमालबा की भी लग रही है राजगड की भी लग रही है उसके बाद गुना की भी लग रही है और सिवपुरी की भी लग रही है सिवपुरी की उत्तरपदेश से भी लगती थी राजिस्थान से भी लग रही है सेवपुरी की भी लग रही है मुरेना की भी मुरेना की भी राजिस्थान से उत्तरपदेश से दोनों से लग रही है इस तरह आपके कितने हो जाते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँ, छे, साथ, आठ, नो, दस जिलों की यानि कि मद्विदेश के 10 जिलों की सीमा आपकी राजिस्थान से लगती है एक कुश्चनस आपसे और पूछा जा सकता है कि मद्विदेश के करक रेखा जो 23 डिगरी उत्री अक्षान से आपकी करक रेखा ये मद्विदेश के कितने जिलों से जाती है या अभर आप सिर्कुष्टान से बन जाता है कि कितने राज्जों से जाती है तो पहले आप लोग राज्जी देख लीजी उसके बाद आप लोग मद्वदिस को देख लेना ठीक है तो करक रेखा आपकी गुजरास से भी जाती है राजिस्तान से भी जाती है मद्विदे से भी जाती है चतिसगड से भी जाती है जारखन, पश्चे मंगाल और तिपुरा और मिजोरा इस तरह आप कितने हो गए एक, दो, तीन, चार, पाँ, छे, साथ, आठ यानि कि करक रेखा आपकी आठ राज्जों से होकर जाती है यह आप लोग याद रखिए ठीक है? आठ राज्ज यह आप लोग रट लीजिए एक तरह से क्योंकि इससे कुश्चन साब के कईवार पूछ लिया गया है ठीक है? अगर मद्विदेस के जिलों की हम लोग बात करें कि मद्विदेस के कितने जिलों से जाती है तो इसमें आप लोगों को याद रखना होगा यहाँ से चलिए आप लोग रतलाम से भी जा रही है उसके बाद आप देखेंगे उज्जन से भी जाती है उसके बाद आप देखेंगे सिहोर से भी जाती है क्या है उसके बाद आप देखेंगे सिहोर आपका ए है सिहोर से भी जाएगी भोपाल से भी जाएगी और आपकी विदीसा से भी जाती है रायसेन से भी जाती है और आप देखेंगे सागर से भी जाती है आपकी उसके बाद आप देखेंगे सागर के बाद दमो से भी जा रही है आपकी और दमो के बाद आप देखेंगे जवलपुर से भी जाती है कटनी से भी जाती है और कटनी के बाद आप देखेंगे उमरिया और सहडोर ठीक है इनसे यानि कि कितने एक दो तीन चार पाँच छे साथ आड़ नो तस ग्यारा बारा तेरा चौद है यानि कि मदबदिस के चौद है जिलों से आपकी करक रेखा जाती है इन सभी को आप लोग कंठस त्याद रख लीजे क्योंकि आप से क्या करक रेखा मदबदिस के सागर से जाती है या आप लोगों को चार ओप्सम दे देगा उसमें तीन दे देगा जिसम से नहीं जाती है और एक दे देगा जाती है तो आप लोगों को इस तरह से किसी भी तरह से questions आज सकता है ठीक है यह भी आप लोग याद रखिए एक questions आप से और पूँचा जा सकता है कि जो 82 degree आपकी मानक समर रेखा है जिसे आप लोग 82 पूर्वी देसांतर भी कहते हैं तो एक केबल मात आपकी सिंग रॉली से जाती है और एक questions आपका कई बार कई तरह की परिक्षां में पूँचा भी जा चुका है तो सिंग रॉली से जाती है करक रेखा माप करीब मानक समर रेखा जिससे आप देखते हैं कि समय निर्धारित होता है अगर आपके राज्यों की बात करते हैं तो राज्यों में भी बता दिता हूँ कितने राज्यों से जाती है एक तो आपकी उत्तर पेदेश से जाती है मंद्पेदेश से जाती है चतीजगार उड़ेशा और आंद्पेदेश पांच राज्यों से जाती है आपकी मानक समय रेखा और करक रेखा आपकी आठ राज्यों से इन दोनों को आप लोग याद रखिए इनसे questions आपके बन चुके हैं मैं तभी बार-बार बोलना हूँ आप लोगों से ठीक है? और एक questions आप से पूछा जा सकता है कि मद्विदेश का जो आप समझी यहां से लेकर यहां और यहां से लेकर यहां यानि कि आप कहने का मतलब है मारा कि जो मद्विदेश आप समझी कि उत्तर से दच्चन क्या है? यह उत्तर से दच्चन यह लंबाई ही कितनी है तो यह आप लोगों को मालूँ न चाहिए कि 800 महापकरी 605 किलोमीटर है कितनी 605 किलोमीटर ठीक है याद रखिए अगर यहां से आप लोग बात करें यहां तक की तो यानि कि आप समझे पुरुप से पश्यम तो आप लोग देखिए 870 किलोमीटर है ठीक है? यह भी आपसे questions पूँचा जा सकता है और एक questions आपसे कई बार और पूँच लेता है कि भोपाल से सबसे दूरी पर कौन सा जिला इस्ते थे तो याद रखे सिंगरॉली यानि कि कहने का मतलब है कि सिंगरॉली के लोगों को अगर भोपाल जाना है तो सबसे जानदा दूरी तै करनी होती है याद रख सकते हैं यह भी आप लोग अच्छे से याद रखे आँगे questions आपसे किस तरह का बन सकता है और भी questions पूँचे जा सकते हैं यह भी questions पूँचे जाते हैं आँगे भी हम लोग जन संख्या जब मद्बदिस के परिवेक्च में आपकी जनांगी की यह देखेंगे तब बिस्तार से पढ़ेंगे लेकिन फिर भी आप लोग याद रखें कि मद्बदिस में सबसे कम लिंगनपाद के कहां है लिंगनपाद कहने का मतलब होता है कि महलाओं और पूरसों की संख्या के वारे में बताता है अगर कम लिंगनपाद हुआ तो यानि कि कहने का मतलब है कि पूरसों की अधिक संख्या है और महलाओं की अधिक तो सबसे कम आप देखेंगे महिलाएं भेंड में देखने को मिलेंगी 1000 पर आप समझ सकते हैं कि कितनी कम महिलाएं ठीक है तो यह भुंड है क्या है भेंड और सबसे अगर जांदा लेगनपात की बात करें तो यह बालागाट एक डारेक्ट्टू कुश्चेंस आप से जावट देखेंगे आप लोग राजधानी है तो अधिक लोग रहते हैं कम छेत में अधिक लोग रहते हैं और नियूनतम अगर हम लोग जनसंख्या घनत की बात करें तो आप लोगों को डिंडोरी देखने कुमलेगा ठीक है यह भी आप लोग याद रख सकते हैं और पिथवीपोर और्चा को मिलाकर आपका निवाडी जिला मना है तो और्चा आपका निवाडी में फड़ता है ना कि टीकमगड में टीकमगड से अलग हुआ है आपका निवाडी ठीक है और एक आपसे कुश्चन्स पूछा जा सकता है कि सबसे बड़ा जिला कौन सा है चित इसके बाद सबसे जानदा जगह है चिरवाड़ा की ठीक है आप लोग देखते हैं कि कमलनात यहीं से जुड़े हुए है ठीक है तो यह भी आप लोगों से questions पूछा जा सकता है अंगला questions आप से क्या बन सकता है इसके बारे में भी तो आप लोगों को मालू होना चाहिए एक questions आप से पूछा जा सकता है कि पितवी का कैंद बिंदू कहा है तो आप लोगों को मालू होने चाहिए यह है आपका मंगलनात उज्जैन में ठीक है यह है आपका अगर आप से पूछे कि मद्विदिस का कैंद बिंदू तो आप देखना है सागर बीचों बीच में पढ़ स्थान है तो आप लोगों को मालू होगा कि जब तक 36 गर मद्विदिस से जुड़ा हुआ था तब तक नंबर बंद पर था और जैसे ही आपका 36 गर संदो यार में अलग कर दिया गया मद्विदिस से तो मद्विदिस सेकेंड नंबर पर आ चुका है पहले पर आपका राज पिदिस का क्या इस्थान है तो आप लोगों को बता दूँ अगर आपके टोटल 28 गराज और 8 केंदसासित पिदिसों की बात करें हम लोग तो आप लोगों को मिल लेगा कि इन सभी को जोड़कर आप देखते हैं कि 36 गराज तो आपका इस्थान 36 में से 28 गर हम लोग केबल यानि कि 28 में से बात करें तो आप लोगों को नंबर मिलेगा इसमें 21 बा मिलता है ठीक है यह आप लोग याद रखिए और लिंगल पात में अगर बात करें हम लोग तो आप लोगों को देखने को मिलेगा कि 36 गराज जों में से आपकी गरना की जाए तो आप 20 भी नंबर प questions कई बारे पूछा जा चुका है मद्द पिदेश की ओक नामों के बारे में कई questions आ जाता है कई बार तो देखिए आपका जो मद्द पिदेश है एक तो मद्द में होने की कारण इसे हिदय पिदेश भी कहते हैं आप लोग ठीक है फिर आप लोग Central इंडिया भी कहते हैं ठीक है सेंटर में होने के कारण लगू भारत भी कहते हैं आप लोग डायमंड पिदेश भी कहते हैं डायमंड हीरा आप देखते हैं पन्ना में मिलता है सोया पिदेश यानि की किसी भी तरह का questions पूँचता है तो आप लोग आराम से solve कर देंगे मुझे लगता है ठीक है एक questions आपसे और पूँचता है इस तरह के कि मद्धपेदेश की राधधानी तो आपने देख लिया है भोपाले लेकिन आपसे पूँची कि मद्धपेदेश की ग्रीज समिकाली दानी क्या है तो आप लोगों को मालू होगी एह आपकी कौसी कौसी बताइए यह आपकी इन दोर ठीक है कौसी बेवसाइक राधधानी इन दार एगर खेर लाध्पेदेश की खेर रादधानी क्या है तो ये भी आपकी इंदोर है और आप मेंसे अधिक तलोग MPPSC के लिए यहां तैयारी के लिए भी जाते होंगे एक आपसे questions पूचा जा सकता है कि मदविद इसकी कुईला रादधानी क्या है तो आप लोगों कुमाल होने जाए सिंगरॉली और याद रखी उरज्या रादधानी भी आपकी सिंगरॉली ही है ठीक है और एक आपसे questions बन सकता है कि राज जी की मैगनीज रादधानी तो यह आ काफी पिछलित है तो यह भी आप लोग याद रखिए और आपसे इस तरह के questions भी कई बार पूच लिए हो पूचा जा सकता है इसमें कोई सक भी नहीं होने चाहिए ठीक है तो आप लोगों को बता देता हूँ कि मद्विद इसका उत्तरतम सबसे उत्तर में कौन सा जिला है तो आप देख रहे हैं कि मुरेना है और अगर आपसे पूचता है दच्छन में कौन सा है तो आप देख रहे हैं बुरहानपूर है और अगर आपसे पूचता है पूरुप में सबसे पूरवत्तम जिला कौन सा है सिंगरॉली है और अगर आपसे पूचतर में तो अली राज तेन लाग आठ जार दोसो बावन वरक किलूमीटर ठीक है वरक किलूमीटर यह आप लोग याद रखिए ठीक है याद रखिए और 36 गड़ की आभिभाजित होने से पहले कि अगर बात करें तो आपको देखने को मिलेगा यह था आपका 4,444,444 वरक किलूमीटर ठीक है तो यह भी आप लोग याद रखिए अगर किसी भी तरह का कुश्चन पूचता है आराम से मुझे लगता है कि आप लोग सॉल्व कर देंगे ठीक है और याद रखिए देखिए मद्वदेस ही हमारा गोलाड की बात करें अगर हम लोग तो हमा आपको पूर्वी गोलाड में देखने कुमले का जहां भारत है वहां आपका मद्वदेस भी है तो यह भी आप लोग याद रखिए लेकिन अक्छांस के बारे में आपसे जरू पूच सकता है अक्छांस और देशांतर के बारे में तो आप लोगों को बता देता हूं या द 26 डिग्री यह डिग्री है ठीक है छै मेनीट उत्तरी अक्छांस से लेकर आप लोगों को देखने कुमले गा यह है आपकी 26 डिग्री 30 मिनिट उत्तरी अक्छांस जरूर्ट वोला है आपको ठीक है ओत्तीस तीज डिग्री उत्रियाक इन्ष ठांस अगर हम लोग देशांतर की बात करें तो आपको देखने को मिलेगा यहां से लिकर यहां तर ठीक है तो यह है आपका 74 कितना 74 डिग्री 64 डिग्री ansep minute उनसर्प minute पूरवी देशांतर से लिकर आप देखेंगे यहां आपका क्या पड़ेगा इसकी बात कर रहा हूं यहां आप देखेंगे एह आपकी 82 degree कितना 82 degree 66 minute पूरवी देशांतर ँके से भी आप लोग याद रखें से आप लोग किसी भी तरए है याद रखें कि 21 डिगरी 6 मिनिट से लेकर 23 *** 36 मिनिट उत्तरीक चानस और आप से पूर्वी देशांतर में बात करें तो 74 डिगरी 69 मिनिट से लेकर 82 डिगरी 46 मिनिट पूर्वी देशांतर ये आप लोग याद रखें और total याद रखें मद्वदिष के पास total भारत के छितफल का कितना है आप देखेंगे यह आपका 9.38 मद्वदेश की पास है एवी डारेक्ट अगर कुश्चन्स पूँचता है तो आप लो solve कर देंगे मुझे लगता है एवी आप लो याद रखें अंगला कुश्चन्स आप से किस तरह का पूँचा जा सकता है एक कुश्चन्स और आप से पूँचा जा सकता है कि मद्वदेश की सर्वोच चोटी कौन सी है तो याद रखें धूपगड है और मुझे लगता है कि भारत के बारे में तो आपको मालू होगा कि नहीं है मालूप धूपगड धूपगड ठीक है अगर आप से बात की जा इसकी उचाई कितनी है तो 1350 मीटर कितनी 1350 मीटर है ठीक है यह भी आप लोग याद रखें और भारत की आप लोगों को मालूँ होगा कि केटू है और यह आपकी कहाँ पढ़ती है पीओ के बाले इससे में यहाँ है यानि कि यहाँ ठीक है लगड़ाग बाले आप देखते हैं कि लगड़ाग का हिस्सा है पीओ के बाला तो यह भी आप से कुश्चन्स पूछे तो आप लोग आराम से मुझे लगता है बता सकते हैं और बता भी देना चाहिए ठीक है और एक कुश्चन्स आपसे और पूछा जा सकता है कि छेतफल में सबसे बड़ा संभाग कौन सा है तो आप लोगों को बता देता हूँ छेतफल में सबसे बड़ा संभाग और सबसे चोटा संभाग तो सबसे बड़ा संभाग तो आपका जबलपूर है कौँसा जबलपूर है चेतफल की बात कराओं और सबसे छोटे की अगर हम बात करें तो सहडोल देखने को मिलेगा ठीक है और जिला की अगर बात करें कि छितफल में सबसे बड़ा जिला कौँसा है तो छितबाड़ा है कह और जन सेंख्या की दृष्टी से अगर सबसे बड़े जिले की बात करें तो इंदौर ही देखने को मिलेगा और सबसे छोटा निवाडी ठीक है यह आप लोग याद रख सकते हैं और सबसे बड़ी नदी की बात करें तो आप देखते हैं नर्बदा है आप जानते हैं कि यह खाड़ी में गिर जाती है आपकी और इसकी कोल लंबा यह तेरे सो बारे किलोमीटर ठीक है यह भी आप लोग याद रखिए कच्छी की खाड़ी में गिरती है यह भी आपसे कुश्चन्स फूचा जा सकता है ठीक है और सरवाधिक लंबा पुल की बात करें तो आपको गरते हैं चाहण देखने को मिलेगा जवल पुर्में नो सीट है ठीक है और टोटल विधान सब्रस की ओर बात कर लेता हूं 230 है कितनी मदव्दिर्शम में विधान सबासी टोटल कितनी 230 अगर लोग सभा सीटों की बात करें तो यहां आप लोग उंको देखने को मिलेगी 29 कितनी 29 और राज़सभा सीटों की बात करें 11 यहां कुश्चन से एक और बन जाता है आप लोगों से इसे भी बता देता हूँ वरना आप लोग कहेंगे कुश्चन से इस तरह का नहीं बताया देखे अनसूच जाती के लिए कितनी आरक्षित सीटें की गई है लोग सभा में तो आप देखेंगे 4 सीटें और अनुसूचित जन्जाती यानि कि ST के लिए कितनी सीटें आरक्षित की गई है मत्वदेश में 6 सीटें इन्हें भी आप लोग याद रुखिए और बिधान सभा की बात करें तो आप लोगों को देखने को मिलेगा कि ST के लिए ST के लिए आपकी 35 सीटें यानि कि अनुसूचित जाती के लिए 35 सीटें इसमें से 230 में से आरक्षित की गई है और ST के लिए आपकी कितनी 47 सीटें ये भी आपसे अगर कुश्चन्स पूँचे तो आराम से आप लो सॉल्व कर सकते हैं ठीक है इस तरह के कुश्चन्स आएंगे तो आराम से आप लो बता सकते हैं तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए देखिए सबसे एक और कुश्चन्स आपसे अगर पूँचे कि सबसे जाना बरसा कहा होती मद्विदेश में तो पचमडी में ठीक है मद्विदेश की सर्वोच चोटी कौन सी है दूबगर और ये महादेव सेंडी में है और सत्पुडा परवत पर है इसकी कुल उचा ही है तेरे सो पचास मीटर ठीक है याद रखिए अब आपसे कुश्चन्स पूचा जा सकता है कि मद्विदेश का पहले मुखमंत्री पहली महिला मुखमंत्री पहला राजपाल पहली महिला राजपाल कौन थी तो इन मैं भी बता देता हूँ आप लोगों को कि मद्विदेश की पहली महिला के बारे में बात कर लेते हैं कि और राजपालों के बारे में भी बात कर लेते हैं तो सबसे पहले तो आप लोग याद रखिए मद्वदेश की अगर पहले मुकमंत्री के बारे में हम लोग बात करें तो पहले मुकमंत्री थे यहां के पंडित आप लोग जानते होंगे पंडित जी को पंडित रभी संकर स मेरे लिए मुस्किल होता है क्योंकि छोटी सी आप समझे टैबलेट की स्क्रीन रहती है ठीक है तो पंडित रवी संकर आपके मद्विदेश के पहले मुखमंत्री थे और अगर आप से पूछे कि पहले राजपाल कौन थे मद्विदेश के पहले राजपाल तो इसमें आप ल पंडित कुंजीलाल दुबे कौन थे कुंजीलाल इस तरह के कुश्चन्स भी कई बार पूछ लेता है कुंजीलाल दुबे ठीक है यह आप लोग दुबे साहब को याद रखी ठीक है यह भी आप लोग याद रख सकते हैं एक question साव से पूछा जा सकता है, कि मद्धपदेश की पहली महला राजपाल कौन थे? मद्धपदेश की पहली महला राजपाल. तो इनके नाम को याद रख सकते हैं आप लो? सोसरी सोसरी सरलागेबाल साहब. सरलागेबाल. इनको किसी भी तरह से आप लो याद रखिए. कोई राजपालती सूसरी सरलागे बाद अगर आपसे कुश्चन स्कूचे कि मद्पदेश की पिता महला मुकमंत्री कौन थी तो आप जानते हों उमा भारती साहब को तो जानते होंगे न ए हिंदुत बादी नेता है एक अच्छी ठीक है और वड़ी साहब साहब बोलती है जो भी बोलती है उमा भारती साहब ठीक है यह भी आप लोग मद्पदेश की पहली मुकमंत्री है और अभी तक एक ही मुकमंत्री यही महला है ठीक है और आप जानते हैं कि अगर प्धानमंत्री की बात करें तो आप जानते हैं कि इंद्रा गांदी थी और आप जानते हैं कि अगर उनकी बात करें राश्टपती साहब की महला राश्टपती की तो आप लोगों को मालुख होगा कौन थी फिदिभा फाटिल और पहले प्धानमंत्री की बात करें अग क्यों कि इतने हैं तो आप लोग चत्र हैं और एकतर से चालू भी है ठीक है अगला कुश्चन्स आप से पूछा जासकता है कि मदबदेश का एक और कुश्चन्स काफी बनता रहता है आप जानते हैं JOHN Kiken मदबदेश में एक तो इंदौर में हैं, दूसरी आपकी गौालियर में हैं, ठीक है, यह भी आप लोग याद रख सकते हैं, रेकिन आपसे कुश्चन से पूचा जा सकता है, कि मद्यपदेश की पहली, मद्यपदेश का पित्थम अगर नयाजीस की बात की जाए, तो आप लोगों को देखने को मिलेगा, यह थे आपकी मुहमद हिदायत उला, ठीक है, हिदायत उला सहब, ठीक है, आप लोग थोड़ा एरजिस्ट करिए, बार-बार बोल रहा हूँ, तो पित्थम नयाजीस थे यहां कि मुहमद हिदायत उला, और अगर महला मुख नयाजीस की बात करें, तो आप लो कौन थी, शरीमती, सरोजनी सकसेना, सरोजनी सकसेना, सकसेना साप, भावी जी घर में हैं याद आया कि नहीं है उसी से आप लोग याद रख सकते हैं, ठीक हैं, अंगला questions से पूचह जा सकता है, आप जानते हैं कि राज जिन निर्वाचनायू होता है एक तो आपका राष्टी ये निर्वाचनायू होता है जिसका काम होता है आप जानते होगे कि जो बिधान सबा है लोग सबा है राज जी सबा है या बिधान परिशाद है राष्ट पती है उप राष्ट पती है इन सब क चुनाव करवाना, लेकिन राज जी का जो election commission होता है E.C. election commission ए लोकल बोड़ी के चुनाव करवाता है जिसे आप समझते होंगे, पंचायत को हो गए, नगर पालिका के हो गए, नगर निगम के हो गए, जलापंचायत के हो गए जन पर सदस्के हो गए, तो E.C. के द्वारा ही करवाय जाते हैं, ठीक है तो E.C. questions आपका पूँचा जा सकता है कि मद्विदेश का पितम राज निर्वाचन आयो कौन था तो आप लोगों को याद रखना चाहिए E.C. N. B. N. B. लोहानी लोहानी साहब, ठीक है L.C. लोहानी ठीक है, आप लोग याद रखिए ठीक है अंगला questions आप से क्या पूचा जा सकता है बैसे तो कई questions पूचे जा सकता है आप से पूच लेगा कि मद्विदेश के पितम मुख सचिब कौन रहे है तो ये भी आप लोगों को बता देता हूँ कि मुख सचिब रहे है H.M. कामत क्या H.M. कामत ठीक है कामत केसे कामत आप लोग रखिए और पे था महला मुख सचिब की अगर बात करें तो आप लोगों को याद रखना होगा स्रीमती स्रीमती निर्मला बुच ठीक है ये भी आप लोग याद रख सकते हैं अगर कुश्चन्स आता है तो आप लोग आराम से सॉल भी कर सकते है एक आप से कुश्चन्स बन सकता है कि मद्विदेश की पिथम महा नेदिशक कौन थे तो B.P.2.B. कौन थे आप लोग M.P.P.S.E. की तयारी कर रहे हैं आप में सिविल सर्विस की वी तयारी कर रहे होंगे तो आप भी आँगे बन सकते हैं B.P.2.B. ठीक है दोबे सहाब ये भी आप लोग याद रखे एक कुश्चन्स और पूँचा जा सकता है आप लोग देखते हैं कि केंद में आप देखते हैं कि लोगपाल होता है P.C. घोस पहले लोगपाल बनाए गये थे ठीक है एक आप देखते हैं कि मद्धपदेस मतलब राज्यों के लिए लोकायक्त होता है तो इसमें पहले पिथम लोकायक्त कौन थे पिभी दीख्चित सहाँ पिभी दीख्चित ठीक है याद रुखिए पिभी पिभी दीख्चित सहाँ एक क्योंस आप से और पूछा जा सकता है कि मद्देपिदेश के पिथम राज योजिना मंडल की अध्यक्ष कौन थी तो यह आप लोगों को मालू होना चाहिए प्रकास चंद सेट्थी ठीक है? यह आप लोग याद रखिए एक विश्चन सा आप से पूँचा जा सकता है कि मद्पदेश लोग से वायू की आप लोग तयारी करते होगे तो इसमें अगर आपसे पूछता है कि मद्पदेश लोक से वायुक के अध्यक्ष कौन थे पहले तो याद रखिए यह थे आपके D.B. D.B. Hindi English दोनों मिला के लिखे Reddy सहाब Reddy ठीक है? यह आप लोग याद रखिए यह थे पहले आपके मद्पदेश MPPSC लोक एक तरह से MPPSC के चेयर्मेंट ठीक है? एक आप से कुश्चन्स पूछा जासकता है कि मद्पदेश के पिथम यानि की विधान सबाब देखते हैं ना कि पिथम पिती पक्ष के निताक होनते तो यह थे आपके बिश्नो तामसकर बिश्नो नाथ नाथ भोले नाथ तामसकर ठीक है? एभी अगर आपसे कुश्चन्स बनता है इससे तो आप लोग आराम से बता सकते हैं ठीक है? एभी आप लोग याद रखिए अगर आपसे एक कुश्चन्स और पूछता है कि मद्वेदिस की पिथम महला बिपक्षी नेद्दा कौन थी? तो आप लोग याद रखिए जमना देवी महलाओं से कुश्चन्स कुछ जाना ही पूछ लेता है जमना जमना देवी ठीक है? एभी आप लोग याद रख सकते है और एक कुश्चन्स आप से और पूछा जा सकता है कि पिथम मद्वेदिस के पिथम आदिवासी मुक्षमंत्री कौन थे? तो यह थे राजा राजा नरेश चंद नरेश चंद राजा तो नाम है निका लेकिन नरेश आदिवासी थे ठीक है? चंद यह आप लोग याद रख सकते हैं अगला कुश्चन्स आप से क्या पूछेगा? सबसे लंबे समय तक अगर आप से पूछता आएगी सबसे लंबे समय तक मुक्षमंत्री कौन? यहां कि मुक्षमंत्री तो आप जानते हैं कि आप सिवरासींग हो गये पहले आपके आतेता नंबर दिखविजय सिंग का यह भी आप लोग लगा सकते हैं लेकिन सरबादिक समय तक या नहीं कि लंबे समय तक राजपाल पत पर रहने वाले व्यक्ति कौन थे? तो यह थे स्री हरी बिनायक पार्डस कर ठीक है? बिनायक पार्डस कर ठीक है? यह भी आप लोग आराम से आप लोग याद लग सकते हैं इसे मुझे लगता है कि इतने कुश्चनस तो आप से पूछने की पूरी संभावना भी रहेगी और अभी याद रखे टोटल आपके बावन जिले हैं दस संभाग हैं क्योंकि आपने देखा है 22 बाजिल आपका निवाड़ी बनाय गया था और एक कुश्चनस आपसे मुचा जा सकता है निवाड़ी के बारे में जरूर कुश्चनस पूछने की संभावना है तो यह निवाड़ी आपका नया जिला है ठीक हमगर से बनाया गया था ठीक है अलग करके यह आप लोग याद जरूर रखिए इससे questions और हिदय पेदेश किस ने नाम दिया था तो बंडी जवाहलाल नहरू ने और यहां की अगर भासा की पूछे तो आप लोगों को याद होना चाहिए हिंदी है क्या है हिंदी यहां की राजभासा है ठीक है कामका से एक और इस तरह का पूछा जा सकता है कि मदवदेश की कुल जनसंख्या कितनी है तो याद रखिए अभी तक बात करूँ यानि कि 2011 की जनगना की अनुसार बात कर रहा हूँ और देखे 2021 के बाद आप देखेंगे नए आंकड़े आजाएंगे तो तब आप लोग देख ल याद रखिएगा चलिए तो मुझे लगता हाई कि काफी और काफी कुश्चनस आपके हो चुके हैं और इतना इना मैं से आराम से आपका कुश्चनस पूछ लेगा अराम से ठेक है तो आप लोग याद रख सकते हैं आगे हम लोग बात करेंगे आपकी राज पुनर गठान से संबंदी किस तरह के questions बन सकते हैं कौन-कौन से questions आ सकते हैं तो उसमें भी हम लोग बात कर लेंगे और उसे भी complete कर लेंगे इसी तरह आप देखेंगे हर chapter को आपका chapter by chapter हम लोग देखते रहेंगे ठीक है और याद रखिए एक playlist सूची बना लेते हैं MPG के important fact के नाम से ठीक है उसी में आपको सभी class हैं डली रहेंगी आपको आपको सभी class हैं डली रहेंगी